गुट मॉर्निंग बच्चों आज हम मैस में सॉल्व करने वाले हैं एक्साइज 11.5 मैंने आपको इसमें एक्साइज 11.3 एंद 11.4 पहले करा दे थी आज मैं आपको आने वाली हूँ एक्साइज 11.5 ठीक तो देखें मैंने आपको इसमें एडिशन और सब्ट्रेक्शन करा दिये थे अब आते हैं आपके मल्टिप्लिकेशन और डिवीजन ठीक मैट्रिक सिस्टम में अब आप करने वाले हैं मल्टिप्लिकेशन और डिवीजन तो देखिए सबसे पहले है आपका multiply ठीक multiply भी बहुत easy है जैसे हम normally करते हैं वैसे ही है बस आपको हमेशा एक चीज का ध्यान डगना है इसमें आपको unit लिखती ही जानी है ठीक कैसे देखिए मैं आपको इसमें two questions कराने वाली हूँ तो हम सबसे पहले one question कर लेते हैं फिर हम second वाला करेंगी तो question क्या है आपका one वाला देखिए 5276 multiply 4 तो हमको 5276 में 4 का multiply देना है तो हम यहां से देना start करेंगे तो पहले 4 का multiply 6 में देंगे तो पता है यह answer कितना आएगा four six are below 24 तो 24 का यहां पर आ जाएगा four ठीक और four के उपर क्या है unit क्या है जी तो यहां पर आ जाएगा आपका जी ठीक अब four six are होते हैं 24 हमने लिखा है यहां पर four और two carry carry हम लिखेंगे नहीं अब हम four का multiply 7 में देंगे तो four sevens are below direct बताएगे जल्दी जल्दी table learn नहीं है क्या आपको जल्दी बोलो four sevens are twenty eight twenty eight में two eight करो twenty nine thirty तो यहां पर आ जाएगा आपका zero और three carry अब देखिए seven के उपर unit क्या है डेका ग्राम तो लिख दीजें यहां पर मेरे पर यहां पर space नहीं है पर आप अपनी notebook पर space के साथ अच्छे से लिखिएगा ओके carry कितनी है हमारे पास अभी three तो अब हमको क्या करना है four का multiply two में देना है तो four two's are below eight carry कितनी है three तो eight और three add करो nine ten eleven कितना आगया आपका eleven eleven का हम क्या लिखेंगे one ठीक one carry carry का हमें अभी कोई मतलब नहीं है अब देखो two के उपर क्या है हेक्टोग्राम तो लिखाओ यहाँ पर लिखो हेक्टोग्राम अब हमें क्या करना है four का multiply five में देना है carry कितनी है याद रखना हमेशा one तो four का multiply five में देजिए पताहिया अंसर कितना आएगा four five thousand twenty अफ carry है one तो twenty में one add करो twenty one यहाँ पर आपकी unit क्या है किलो ग्राम देखिए यह हो गया आपका पूरा अच्छे से समझ में आ गया answer कितना आया twenty one किलो ग्राम वन हैटो ग्राम जीरो डेका ग्राम फोर ग्राम ठीक समझ में आ गया आगे बढ़े चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए बच्चों यह है हमारा second question तो हमारे पास क्या है 7243 multiply 7 हमको 7243 में 7 का multiply करना है यानि देना है तो हम क्या करेंगे हम पहले 7243 में 7 का multiply करेंगे तो पहले 7 का multiply 3 में कीजिए 7 3000 बोलो 7 3000 21 तो यहाँ पर लिखिए 1 और 3 के उपर क्या है यह अनिट आपकी मीटर तो मीटर के लिए M ठीक अब कैरी कितनी है हमारे पास 2 ठीक है तो कैरी हमें अपने mind में रखनी है अब हमें क्या करना है 7 का multiply 4 में करना है यह बहुत easy question है आपक समझ में आ रहे होंगे न अच्छे से हाँ तो 7 4000 बोलो 28 28 में कैरी कितनी है हमारे पास अभी बोलो जाजी से हाँ 2 तो 28 में 2 एट करो 29 30 30 का 0 कैरी कितनी है 3 अब देखो 4 के उपर यूनिट क्या है आपकी पास डेका मीटर लिखिए d a m ठीक कैरी है हमारे पास 3 अब हमें क्या करना है 7 का multiply 2 में देना है तो 7 2000 बोलो 14 कैरी कितनी है 3 तो 14 में 3 एट करो 14 में 3 एट कर दीजिए 15 16 17 तो 17 का आप क्या लिखेंगे आप 7 1 कैरी अब देखो 2 के उपर क्या है है हेक्टो मीटर तो लगाओ यहां पर हेक्टो मीटर ठीक अब हमें क्या करना है अब हमें 7 का multiply 7 में करना है और कैरी कितनी है 1 ठीक तो 7 7s are बोलो 49 ठीक कहली कितनी है 1 तो 49 में 1 एट करो कितना आएगा आपके पास 50 लिखो और यूनिट क्या है आपके पास किलो मीटर देखिए हो गया हमारा ये क्वेशन पूरा तो आँसर कितना आया 50 किलो मीटर 7 हेक्टो मीटर 0 डेका मीटर और 1 मीटर ठीक तो मैंने आपको इसमें 1 & 2 दोनों क्वेशन अच्छे से स्वाल करा दिये हैं बागी क्वेशन आपको खुद करने है ओके तो multiply समझ आगे बढ़े divide करें चलिए डिवाइट करते हैं अब हम देखिए क्या है हमारे पास question 6,355 को हमें किस से divide देना है 5C 6,355 को किस से divide देना है 5C ठीक तो देखे हम क्या करेंगे हम पहले फर्स नमबर को देखेंगे डिवाइट करना तो आप सीख कए है ना तो जल्दी से डिवाइट करिये मेरे साथ six को five से डिवाइट दीजिए तो five के table में पढ़िये six से जब द नमबर ना आए five and zero five five two zero ten ten ज़ादा है तो हम क्या करेंगे एक नमबर पहले लेंगे तो 5, 1,0, 5 ठीक यह हो गया अब देखो 6 के उपर क्या है जी तो आप क्या लगा दोगे हाँ पर ग्राम आपने दे दिया इसको ना डिवाइट दे दिया तो आप यहाँ पर डादे क्लिक क्या लगा दोगे जिसकी उपर जो यूनिट होगी वो यहाँ पर आ जाएगी ठीक अब करेंगे हम सब्ट्रेक्ट तो 6 में से 5 सब्ट्रेक्ट करो बताओ आँसर कितना आएगा बोलो 1 ठीक हम 1 को 5 से डिवाइट नहीं दे सकते हैं क्योंकि 1 छोटा है हम 3 को यहाँ पर नोट करेंगे अब 13 को 5 से डिवाइट दीजे 5 की टेबल पढ़िए 13 से ज़्यादा नमबर 9 5 जार 5 5 टूस आर 10 5 टूस आर 15 15 ज़्यादा होते हैं न 13 से तो हम क्या करेंगे एक नमबर पहले लेंगे तो 5 टूस आर 10 अब देखो 3 के उपर क्या थी 10 ग्राम तो यूनिट लगा दो 2 के बाद 10 ग्राम अब हम क्या करेंगे 13 मैं से 10 सब्टेट करेंगे तो पताओ 3 मैं से 0 3, 1 मैं से 1 0 क्या आप 3 को 5 से डिवाइट दे सकते हैं नहीं क्यों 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 कि 3 छोटा है तो अब हम क्या करेंगे यहां से 5 ले लेंगे ठीक अब 35 को 5 से डिवाइट दीजिए 5 की टेबल पढ़िए 5 एंजार 5 5 टूजार 10 5 त्रीजार 15 5 फोटजार 20 5 फाइवजार 25 5 जार 30 5 सेवनजार 35 तो 35 पूरा पूरा आ गया तो यहां पर 7 लेखो 5 सेवनजार 35 5 मैं से 5 0 3 मैं से 3 0 अब देखो 5 के उपर क्या था 70 ग्राम तो 7 के बाद क्या आ जाएगा 70 ग्राम अब आपके पास बचा है 5 तो 5 को 5 से डिवाइट दे सकते हैं क्यों? 5 के बाद क्या आ जाएगा? मिली ग्राम समझ रहे हैं आप मेरी बात अच्छे से तो आपका आंसर क्या आ गया? 1 ग्राम 2 10 ग्राम 7 सेंटी ग्राम 1 मिली ग्राम ठीक अच्छे से समझ में आ गया आगे बड़े एक और क्वेशन करा दू में? सेकेंड क्वेशन क्या है? 8,694 को हमें किस से डिवाइट देना है? 2 से 8,694 को हमें किस से डिवाइट देना है? 2 से तो पहले हम क्या लेंगे? 8 तो पहले हम 8 को 2 से डिवाइट देंगे 2 की टेबल पढ़िए 8 से ज़़धा नमबर? 9 2 1s आर? 2, 2, 2's are बोलो 4, 2, 3's are 6, 2, 4's are 8, तो 8 पूरा-पूरा आ गया ठीक, 8 के उपर क्या है मीटर, तो 4 के बाद क्या आ जाएगा मीटर, अब 8 पैसे 8, माइनस करो कितना आएगा 0, है ना अब हम क्या करेंगे, यहां से 2nd number लेंगे, तो यह हो गया आपका 6, अब आपको क्या करना है 6 को 2 से डिवाइट देना है तो 2 की टेबल बोलिए 6 से ज़्यादा नम्मर 9, 2, 1's are 2, 2, 2's are 4, 2, 3's are 6 तो यह भी पूरा-पूरा चला गया 6 में से 6 गया 0, अब देखो 6 के उपर क्या था, decimeter यहां पे लिख दो 9 से ज़्यादा नम्मर 9, 2, 1's are 2, 2, 2's are 4, 2, 3's are 6, 2, 4's are 8 2, 5's are 10 10 ज़्यादा होते है 9 से, तो हम एक नम्मर पहले लेंगे, है ना 2, 4's are 8 अब 9 में से 8 सब्टेट करो, बताओ आंसे कितना आएगा, 1 9 के उपर क्या है सैंटी मीटर तो 4 के बाद क्या आजाएगा, सैंटी मीटर, आप हम यहाँ से 4 को लेंगे, क्यों, क्योंकि 1 चोटा है, इसलिए हम 1 को 2 से डिवाइड नहीं दे सकते हैं तो अब आपके पास नम्मर हो गया 14 अब हमको 14 को 2 से डिवाइड देना है, तो 2 की उपर क्या था, मिली मीटर 7 के बाद क्या आजाएगा, मिली मीटर, आपको समझ में आ गए दोनों क्वेशन, अच्छे से तो देखो, अब आपको होमवख में क्या करना है, आपको होमवख में एक्सरसाइज 11.5 पूरी, आपको अपनी होमवख नूटबुक पर सुन्दर हैंडराटिंग के साथ पूरी, सॉल्ब करनी है ओके, अब मैं आपको मिलूँगे अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए गुड़ बाई